बेकार के मित्र। एक खरगोश jungle में रहता था। उसके कई दोस्त थे। उसको अपने दोस्तों पर गर्व था। एक दिन खरगोश को जंगली कुत्तों की भौंकने की आवाज सुनाई दी। वह बहुत डर गया था। उसने अपने दोस्तों से मदद मांगने का फैसला किया। वह जल्दी से उसके दोस्त एक हिरण के पास गया। उसने कहा,
प्रिय मित्र, कुछ जंगली कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं। क्या तुम उन जंगली कुत्तों को अपने तेज सींग के साथ भगा सकते हो?
हिरण ने कहा, आ, यह सही है, मैं कर सकता हूँ, लेकिन अब मैं व्यस्त हूँ। आप भालू से मदद क्यों नहीं लेते? खरगोश भालू के पास दौड़ा।
मेरे प्रिय मित्र, तुम बहुत ताकतवर हो, मेरी मदद करो। कुछ जंगली कुत्ते मेरा पीछा कर रहे हैं। कृपया करके क्या आप उनको भगा सकते हो?
खरगोश ने भालू से अनुरोध किया। भालू ने कहा, मैं माफी चाहता हूँ, मुझे भूख लगी है और मैं थक भी गया हूँ। मुझे खाना खोजना पड़ेगा। कृपया करके मदद के लिए बंदर के पास चले जाओ। बेचारा खरगोश बंदर, हाथी, बकरी और उसके अन्य दोस्तों के पास गया। खरगोश दुखी होके वापस आ गया क्योंकि कोई भी उसकी मदद करने के लिए तैयार नहीं था। उसको समझ में आ गया कि उसको खुद से सोचना पड़ेगा इस मुश्किल से बाहर निकलने के लिए। तुरंत वह एक झाड़ी के नीचे छिप गया। बिना कोई हलचल किए वहीं पे पड़ा रहा। जंगली कुत्तों को खरगोश नहीं मिला और फिर वे अन्य जानवरों का पीछा करते हुए भाग गए। खरगोश को सीख मिली, उसे खुद से अपनी जान बचानी चाहिए, ना कि अपने बेकार दोस्तों पर निर्भर रहना चाहिए। इससे हमें यही सीख मिलती है कि दूसरों पे निर्भर होने से अच्छा हमें अपने आप पर भरोसा रखना चाहिए।